नमस्कार, Trend Freak में आपका स्वागत है।
आखिरकार ये होने जा रहा है। आलिया भट्ट और रणबीर कपूर की शादी की शहनाई बजने वाली है। फैंस की खुशी का ठिकाना नहीं है। कहा जा रहा है कि दोनों अप्रैल के ही महीने में शादी के बंधन में बंधेंगे। कुछ ही दिनों में दोनों पति पत्नी कहलाए जाएंगे, क्योंकि दोनों ही अपनी पर्सनल लाइफ को काफ़ी प्राइवेट रखना पसंद करते हैं। इसलिए इस शादी में केवल बहुत करीबी लोग ही शामिल होंगे। कपल सात फेरे अपने करीबी रिश्तेदारों और करीबी दोस्तों की मौजूदगी में लेंगे। बॉलीवुड में देखा गया है कि destination wedding का ट्रेंड चल पड़ा है, लेकिन आलिया भट्ट और रणबीर कपूर के लिए ऐसा नहीं होने वाला है। दोनों ही मुंबई में सात फेरे लेंगे। इसके साथ ही दोनों एक और नॉर्म को तोड़ रहे हैं। देखा गया है कि Bollywood couple five star hotel में शादी रचाते हैं, लेकिन ये दोनों ऐसा नहीं करेंगे। कपल का वेडिंग वेन्यू उस दिन से फिक्स है जब से दोनों ने शादी करने की प्लानिंग की है। ये वेडिंग वेन्यू कोई और नहीं बल्कि कपूर खानदान का ददलाई घर है, वो है आर के हाउस। खबरों की माने तो रणबीर कपूर ने खुद ये वेडिंग वेन्यू फिक्स किया है। पिंक विला के रिपोर्ट के मुताबिक रणबीर अपनी दादी कृष्णा राज कपूर के बेहद करीबी थे। इनके माता-पिता ऋषि कपूर और नीतू कपूर भी 20 जनवरी 1980 में आर के हाउस में ही शादी के बंधन में बंधे थे। ऐसे में आलिया भट्ट संग रणबीर यही सात फेरे लेना चाहते हैं। गेस्ट की लिस्ट के बारे में बात करें तो शादी में 450 लोग शामिल रहेंगे। शादी स्क्वाड वेडिंग प्लानर्स प्लान कर रहे हैं। कपूर खानदान में सभी लोगों को बोल दिया गया है कि वो अप्रैल के दूसरे हफ्ते में फ्री रहे। हालांकि अभी तक वेडिंग डेट्स की घोषणा नहीं की गई है। कहा जा रहा है कि ये अप्रैल के एंड में भी हो सकती है, लेकिन भट्ट परिवार जल्द से जल्द आलिया की शादी कराना चाहते हैं, क्योंकि उनके नाना नरेंद्र नाथ राजदान की तबीयत ठीक नहीं है। ऐसे में देखना होगा कि आलिया और रणबीर किस दिन सात फेरे लेते हैं।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे आपको हमारे आने वाले और वीडियोस की भी अपडेट मिलती रहेगी। धन्यवाद।